नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ नम्रता शर्मा। शादियों का सीजन है और ऐसे में सबसे ज्यादा मायने रखता है सोना, सोने की ज्वेलरी। तो एक बड़ी खबर सोने से जुड़ी आ रही है और वो ये कि सोने के दाम में भारी गिरावट हुई है। आ, पिछले आ, कुछ महीनों के अगर आंकड़ों पर नजर डालें तो ये आंकड़ा तेजी से ऊपर गया था। Corona काल था और ऐसे में भी सोने के दाम बहुत ज्यादा बढ़े थे, जिससे ये उम्मीद लगाई जा रही थी कि जब November दिसंबर में शादियों के साए होंगे, जब शादियां होंगी और ऐसे में जब सबसे ज्यादा जरूरत सोने की होगी तो उस वक्त पर ये जो दाम है ये आसमान छुएंगे। लेकिन जितनी उम्मीदें थी उससे बिल्कुल उलट। देखिए, Corona काल में ये जो रेट थे ये छप्पन हजार तक चले गए थे। सात अगस्त का मैं आपको एक आंकड़ा बता रही हूं, छप्पन हजार दो सौ रुपए प्रति दस ग्राम तक सोने के रेट पहुंच गए थे और अगस्त के बाद अब दिसंबर शुरू हो गया है और ये आंकड़ा पहुंच गया है छियालीस हजार तीन सौ पचास पर। यानी कि जो ताजा रेट सामने आए हैं, जो आज का रेट बताया जा रहा है वो छियालीस हजार तीन सौ पचास है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं लगभग लगभग दो महीने में, तीन महीने में दस हजार की गिरावट सोने के दामों में हुई है। तो ये एक बहुत अच्छी खबर है और इसके पीछे कारण ये बताया जा रहा है कि जैसे जैसे Corona काल था, जैसे जैसे लोगों के Corona से संक्रमित होने की संख्या बढ़ रही थी और दिख रहा था कि हालात सामान्य नहीं होंगे, ये रेट बढ़ रहे थे। दूसरी तरफ जैसे ही Corona वैक्सीन की खबरें सामने आई, प्रधानमंत्री मोदी खुद इस पर पूरी नजर बनाए हुए हैं। अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स हैं, अलग-अलग कंपनियां हैं जो इस पर काम कर रही हैं और भारत सरकार अग्रसर है कि जब भी कोई कंपनी अगर जल्दी से जल्दी बनाती है, प्रभावी तौर पर अगर वो असरदार होगा तो तुरंत ही उसको मार्केट में लाया जाएगा। इन सब खबरों के बीच जब लग रहा है कि आने वाले वक्त में, आने वाले साल में हालात सामान्य हो जाएंगे, तो इसको लेकर अब सोने के दामों में भी भारी गिरावट देखी जा रही है। और अगर चांदी की बात करें तो चांदी का रेट भी गिरा है। दस अगस्त का अगर मैं आपको आंकड़ा बताऊं, अठहत्तर हजार दो सौ छप्पन रुपए प्रति किलो था और अगर तीस November का मैं रेट आपको बताऊं तो ये उनसठ हजार प्रति किलो रह गया है। अट्ठारह हजार की भारी गिरावट इसमें देखी गई है। तो आ, कुल मिलाकर ये एक बड़ी राहत की खबर उन लोगों के लिए है जिनके घर में आने वाले वक्त में शादी है और वो सोने के, Gold के ऑर्नामेंट्स बनाने की प्लानिंग कर रहे थे, सोच विचार कर रहे थे। तो अब चूंकि मौका भी है, दस्तूर भी है और रेट भी कम हो गए हैं, तो ये आपके लिए एक बड़ी गुड न्यूज है।